दोस्तों, बाहुबली के बाद SS Rajamouli सर की नई movie RRR last weekend पे 9.1 रेटिंग्स के साथ रिलीज हुई थी। इस movie को हर जगह से तारीफें मिल रही हैं और इस वीडियो के अंदर हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, movie का review और कुछ ऐसे फैक्ट्स जो आपको जानना जरूरी है। और चिंता मत कीजिए, इस movie के बारे में कोई स्पॉइलर मैं यहाँ पे नहीं देने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं इस movie के कास्ट के साथ। आपको भी पता है rrr जो movie है इसके कास्ट को किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। rrr में जूनियर NTR, Ram Charan, Alia Bhatt, Ajay Devgn और श्रिया शरण है और इनके साथ ही साउथ फिल्म इंडस्ट्री के कुछ और एक्टर एक्ट्रेसेस भी हैं। आपको पता है movie के अंदर जो ब्रिटिशियर का रोल कर रहे हैं वो भी किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। रे स्टीवंस जो कि कई सारी मूवीज और वेब सीरीज में दिखाई दिए हैं, जिनमें से कुछ पॉपुलर movie एंड सीरीज की बात की जाए Thor and Vikings. Next foreign actor की बात की जाए एडवर्ड, जिन्होंने केसरी, वीरे दी वेडिंग जैसी मूवीज में काम किया और बोस सीरीज यानी वेब सीरीज है, यहां भी दिखाई दिए हैं। और एक और जाना माना चेहरा मार्क बेलिंगटन, जो कि इसी साल रॉकेट बॉयज और ह्यूमंस वेब सीरीज में दिखाई दिए हैं। लास्टली फॉरेन एक्टर नहीं है, एक्ट्रेसेस हैं एलिसन होडी, जिन्होंने द राइजिंग हॉक में काम किया है। ये कुछ नाम जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं, ये काफी ज्यादा फेमस पर्सनैलिटीज हैं। अब बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ movie में यही है, movie की जो पूरी कास्ट है, जो सपोर्टिंग एक्टर्स हैं और इसके अलावा भी जो पूरी कास्ट है, बहुत फैबुलस वर्क जो है उनकी तरफ से दिखाई दिया है। तो अब जो है बात करते हैं इस movie के फैक्ट्स की। दोस्तों एक इंटरेस्टिंग बात पता है आपको, ये जो movie है rrr, इसकी फुल फॉर्म तो आपको पता ही है, लेकिन इसकी फुल फॉर्म पहले क्या होने वाली थी? अभी इसकी फुल फॉर्म है राइज रोर रिवॉल्ट, बट इससे पहले इस movie का फुल फॉर्म कुछ और ही होने वाला था। इससे पहले इस movie का जो फुल फॉर्म है वो जूनियर NTR, Ram Charan और राजामौली के नाम पे रखा जा रहा था, बट फिर movie की जो स्टोरी है उसको डिफाइन करने के लिए इसका फुल फॉर्म जो है राइज रोर रिवॉल्ट रख दिया गया। बाकी ये जो movie है ये दो रियल फाइटर्स इंडियन रेवोल्यूशनरीज पर बेस्ड है। यार पूरी movie की बात की जाए ना तो पूरी की पूरी जो movie है वो रियल इवेंट से, ट्रू इवेंट से इंस्पायर्ड बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन इनमें जो कैरेक्टर्स आप देखते हैं उन कैरेक्टर्स को किस तरीके से निभाया गया है, जैसे कि आलूरी सीतारमन राजू जिनका किरदार Ram Charan निभा रहे हैं, वहीं कोमाराम भीम का रोल जूनियर NTR निभाते हुए दिखाई दे रहे हैं।
दोस्तों क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं इस movie का बजट कितना रहा होगा? हमारे दिमाग में आता है 200-300 करोड़, इतना तो रहा ही होगा। नहीं यार, बिल्कुल भी नहीं। इस movie का टोटल बजट, मेकिंग का बता रहा हूं भैया, मतलब टोटल जो बजट रहा इनका वो रहा 550 CR, 550 करोड़। अगर मैं यूएस डॉलर्स में बात करता हूं तो 72 मिलियन यूएस डॉलर्स। दोस्तों एक और बात, इस movie में फर्स्ट टाइम हमारे जूनियर NTR आपको hindi में डब्ड करते हुए सुनाई देंगे, मतलब उनकी रियल वॉइस है और सुनते ही मजा आ जाता है यार उनकी आवाज। Alia Bhatt ने इस movie के लिए स्पेशली तेलुगु सीखी है और अपनी ही लैंग्वेज में hindi में उसको डब किया है। और आपको पता ही होगा इस movie की शूटिंग कहां पे हुई है, सुन के जरूर हैरान होंगे आप। तो इस movie की शूटिंग हैदराबाद, अराकू, महाबलेश्वर से लेके कीव तक हुई है। और स्पेशली नाचो नाचो जो सॉन्ग है, जो मतलब इतना धूम मचा रहा है यार, मतलब, मतलब बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गया है, ये सॉन्ग कहां पे शूट हुआ था? ये सॉन्ग जो है ये शूट हुआ था कीव, यूक्रेन में। और आपको पता है अभी क्या चल रहा है वहां पे। एक और हैरान कर देने वाली बात इस movie से रिलेटेड, इस movie को कंप्लीट करने में टोटल 3 साल यानी 3 इयर्स का समय लगा है।
Three and a half years of our time, a dream project.
इस movie में आपने जूनियर NTR को रनिंग करते हुए जरूर देखा होगा। जो रनिंग शॉट्स हैं उनके वो काफी पॉपुलर हुए और बहुत अच्छी रनिंग करते हुए उनके जो इफेक्ट्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं। आपको पता है उनको कितना समय लगा अपने आप को तैयार करने के लिए इन शॉट्स के लिए, यानी कि ये रनिंग के जो शॉट्स हैं बिना स्लीपर, बिना चप्पल, बिना जूतों के जो वो भाग रहे थे, उनको 18 महीने का समय लगा। और साथ ही इस movie के एक्शन सीक्वेंस में 1000 से ज्यादा आर्टिस्ट को यूज किया गया है। क्या आपको पता है RRR 7000 स्क्रीन के साथ-साथ 30 प्लस कंट्रीज में रिलीज हो रही है। इंडिया में ये movie 5 लैंग्वेज में रिलीज होगी, कन्नड़ा, hindi, तमिल, तेलुगु, मलयालम। और इंटरनेशनली बात की जाए तो Korean, Turkish, English, Japanese, Chinese, Spanish में ये movie रिलीज की जा रही है। और साथ ही इस movie ने प्री रिलीज पर बहुत बड़ी जम के कमाई की है। प्री रिलीज का क्या मतलब होता है? प्री रिलीज का मतलब होता है जो movie होती है उसकी एडवांस टिकट बुकिंग, movie के audio rights, video rights, digital rights, satellite rights, ये जो सारे ब्रांड एंडोर्समेंट्स, ये, ये जो सारे कैटेगरीज आती हैं, ये प्री रिलीज movie की अर्निंग्स में काउंट होती हैं। अगर बात करते हैं ऑडियो राइट्स की, तो T-Series और लाहरी म्यूजिक ने RRR के जो ऑडियो राइट्स हैं वो 25 CR, 25 करोड़ रुपए में खरीदे हैं। दोस्तों ये जो 4 लैंग्वेजेस हैं, तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा, ये जो लैंग्वेजेस हैं इनमें जो पेन स्टूडियो है उन्होंने राइट्स लिए हैं इस movie के। और Hindi, English, Spanish, Korean, Turkish, Netflix के पास इसके राइट्स हैं internationally. Digital rights plus satellite right, इनकी जो टोटल इनकम रही है वो रही है 325 CR, 325 करोड़ रुपए। और दोस्तों रिलीज से पहले जो टोटल डील्स हुई है इस movie की वो हुई है 120 मिलियन यूएस डॉलर्स की। अगर इंडियन करेंसी में बात की जाए तो 890 करोड़ रुपए, 890 सीआर, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट है। मैंने तो इससे पहले नहीं सुना कि किसी इंडियन movie ने इतनी बड़ी कमाई की है प्री रिलीज पे। ठीक है, आपने सुना है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। ये जो movie है यार, ये तो बातें रही प्री रिलीज की और movie के कुछ फैक्ट्स की, बट बॉक्स ऑफिस पे लोगों का क्या reaction रहा इस movie को लेके। दोस्तों हम लोगों की जो एक्सपेक्टेशंस थी राजामौली सर से इस movie को लेके, उन्होंने ऑफ कोर्स उससे ज्यादा ही एफर्ट्स डाले और एफर्ट्स दिखाई भी देते। दोस्तों इस movie ने अपनी ओपनिंग की है 230 प्लस सीआर से वर्ल्ड वाइड कलेक्शन अगर बॉक्स ऑफिस से बात की जाए, और अगर वन वीक के बाद इसकी कमाई कैलकुलेट की जाए तो वो 500 करोड़ से भी ज्यादा है वर्ल्ड वाइड, 500 सीआर से भी काफी ज्यादा है। दोस्तों कुछ अगर ऐसे फैक्ट्स हैं जो मैंने मिस किए होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और movie आप लोगों को कैसी लगी पर्सनली, और आप रिकमेंड करेंगे अपने फैमिली मेंबर्स को, दोस्तों को, तो भी बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में। और मेरी तरफ से तो मैं यही कहूंगा कि एक बार आपको जरूर देखनी चाहिए, अमेजिंग movie है, बहुत अच्छा काम किया है एक्ट्रेसेस और बहुत अच्छी कास्ट है और सारी चीजें ओवरऑल अच्छा ही है movie में, तो I think आपको जाना चाहिए इस movie को देखने के लिए, एटलीस्ट फॉर फन्स। ठीक है, चलिए यार रिएक्ट के चैनल को सब्सक्राइब कर लो अभी, क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलने वाली है। मुलाकात करते हैं और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Stay tuned, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.